जल, जमीन, जंगल के पास रहने वाले आदिवासियों को संघर्ष का सामना करना पड़ता है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने विभिन्न आदिवासी जनजातियों के प्रतिनिधियों से बातचीत करते हुए अपील की कि आदिवासियों को हीन भावना त्याग कर शिक्षित होकर आगे बढ़ना चाहिए तथा अपने आर्थिक, सामाजिक एवं शैक्षणिक विकास करते हुए अपने समुदाय के भाइयों का भी विकास करना चाहिए।
राजभवन में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने माड़िया, कटकारी और कोलम आदिवासी समूहों आदिम आदिवासी समूह के प्रतिनिधियों से बातचीत की। इस अवसर पर राज्यपाल रमेश बैस, उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस, आदिवासी विकास मंत्री विजय कुमार मौजूद थे। स्कूल जाने के लिए सड़कें नहीं थी, नोटबुक नहीं थी, बारिश के मौसम में हमें सिर पर कपड़ा रखकर स्कूल जाना पड़ता था। लगातार संघर्ष चल रहा था। राष्ट्रपति ने सफलता हासिल कर शिक्षक, राज्यपाल और देश के राष्ट्रपति बनने की अपनी जीवन यात्रा को इन शब्दों में बताया। उनकी बात सुनकर वहां मौजूद सभी लोग अभिभूत हो गए। आदिवासियों को बिना हीन भावना के स्कूली एवं उच्च शिक्षा मिलनी चाहिए। राष्ट्रपति ने ज्ञानवर्धन मार्गदर्शन दिया कि उच्च पदों पर रहकर अपने समाज बंधुओं को भी विकास की धारा में आगे बढ़ाना चाहिए। उपस्थित जनजाति प्रतिनिधियों में से तीन ने प्रतिनिधि रूप में राष्ट्रपति से बातचीत की। गढ़चिरौली जिले के प्रथम आदिवासी चिकित्सक डॉक्टर कन्ना मड़ावी ने माड़िया जनजाति के प्रतिनिधि के रूप में अपने विचार व्यक्त किए। उन्होंने अपनी भावना व्यक्त करते हुए कहा कि आदिवासियों को प्राथमिक शिक्षा उनकी बोली में मिलनी चाहिए। उन्होंने उम्मीद जताई कि विकास के दौरान आदिवासियों की जान माने जाने वाले जंगलों को बचाया जाए। INBCN news के लिए राजकुमार मोड़ के साथ अक्सान सारी की रिपोर्ट।